कि ये स्रामलेकुम आज कि हम अपनी स्वीडियो में इंग्लिश कोड 504 का लेसन 39 पढ़ने जा रहे हैं कि जो के हैं मित्स रिलेटर टू सेकंड लेंग्विज एक्विजिशन जो सेकंड लेंग्विज एक्विजिशन के बारे में डिफरेंट किसम की आईडिया जो कुछ एक बातें बनी होती हैं उनके बारे में मतलब इस लेसन में हम बात करने जा लें तो चलें स्टार्ट करते हैं आप लोगों से रिक्ष्ट है कि प्लीस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा डियर डिफरेंट एसपेक्स सेक्रिल लेंग्विज प्रॉफिशन सी कैनेडिय आद बडियर हैं इसकीजिंग उपेफिश हैं इसमें की इन धी किस रा Спैस्त अध्यक्राइब धiness और यह लेंग्विजिंग कैंट लेंद चैनल के स्टी में कामंटन मैं घाँ नहीं हैं तो ईक मिल्पॉर्टे जड़ु ऑन कौन सांविए उप्न कॉण धागे का क biblical किमियर academic language proficiency. For the sake of simplicity, BICS are often referred to as conversational English, the surface language that native speakers use in informal talk. Although there are individual differences, research shows that second language learners frequently develop native-like conversation skills within two years. This is the BICS, which can be explained in the context of the conversation. It is called Interpersonal Communication Skills. It is called Interpersonal Communication Skills. It is called Interpersonal Communication Skills. It is related to the information that it is used in the language and how many native speakers use the language. को यूज़ करते हैं इसके बारे में उसने बात की हैं और इंडिविजियल डिफरेंसे रिसेट शोज़ एर सेकें लैंगुज़ लेर्नर्स फ्रीकुनिटी ड्वेलप नेटिव लाइफ करना शुरू कर देता हैं कुछ नहीं कर सकते तो लेकिन फिर भी जो है कि नेटिव कर लेता है कि काल्प इस राफर तो एज एकिडेमिक इंगलिश इसकी जो प्रॉफिशनसी है वह आपको पांज से साथ साल लग जाते हैं ड्वेलप करने के लिए और इसमें राइटिंग और रीडिंग दो नहीं आती है ठीक है जी एकिडेमिक में डेफिनिटली आपको पत कि राइटिंग की जरूरत पड़ती है एजुकेटर सम्ताइम्स मिस्टेकन ली एज्यूम स्टुडेंट्स इंगलिश नो लंगर रिक्वार्ट इंग्वेज इंसक्शन इंटिफिकल तो नहीं होती है इसे नहीं है इंग्लिश कंवर्सेशन करना इस सम्थिं एल्स और पॉंट पॉंट इव से लिखना है इस तो लोंग लॉंग इंड़िज प्रोवी स्टूट बूॉज उसे प्रोट इंपिटली तो नहीं हों जो इंडिवीजियल स्टूट्वेंग वहीं अप्रोची उन्टिपरेश्ट्णि से लिखेंगर अब कहरें आप्टडियों में कॉ factors हैं जो इस चीज़ को affect करते हैं such as social and cultural factors, previous educational background, age, oral literacy skills and primary and home language, parental attitude and experiences. इस सारी चीज़े हैं जो second language acquisition को करती हैं, मतासर करती हैं. अगर किसी बंदे का previous educational background बहुत अच्छा है तो definitely जब वो academic writing में आएगा तो वो अच्छा ही लिखेगा तो यह सारी बात हैंगे. second language learning is a complicated process that takes time. Teachers must know how children learn a second language and intuitive assumptions are often mistaken and children can be harmed if teachers have unrealistic expectations of the process of second language learning and its relation to the acquisition of other academic skills and knowledge. some common misconceptions and myths about children and second language learning. अब कुछ जो बनी हुई है, myths बनी हुई है second language learning के बारे में, जो मतलब कहते हैं कि अपनी तरफ से कुछ लोगों ने जो बातें बनाई होती हैं, उनके बारे में बात करते हैं, चिल्डने लरन second language quickly and easily as their brains are more flexible. अच्छा जो बात है कि बच्चे इसली चल्द कर लेते हैं second language तो यह भी मतलब एक बात बनी है कि उनका brain flexible होता है, तो current research challenges it, जो मजूदा research है, उन्होंने इस चीज को challenge कि और उन्हें इस तरह से गोई भी प्रूव नहीं मिला, children do not have access to memory techniques and other strategies, तो यह मतलब उन्हें किसी किसम के अभी यह भी एक मीत ही है, इसके बारे में कोई भी evidence नहीं मिला strong किसम का, the younger child the more skilled he is in acquiring and second language research does not support this conclusion in school settings, अब यह है कि जितना बचा छोटा होगा वह उतनी जल्दी किसी second language के acquire कर लेगा, तो यह भी बात उन्होंने school setting में गलत कर दी, the more time spent in second language context the quicker they learn the language research indicates that increased exposure does not necessarily speed the second language acquisition, children in bilingual classes acquired second language skills equivalent to those acquired by children who have in English only programs, अब यह कि जो बंदा जितना जितना ज्यादा आप उस context में रहेंगे, native community में रहेंगे तो आप जल्दी सीख रहेंगे तो ऐसा नहीं है, second language acquisition अपने हिसाब से ही आएगी तो ऐसा उन्होंने यह कहा कि ऐसा भी कोई ऐसा, in the more complex academic language, अब बात हैंगे जिए बच्चे जो हते हैं वह second language acquire, जब वह कर लेते हैं तो इसको बोल सकते हैं तो वही कहते हैं कि ठीक हैं बोल सकते हैं लेकिन, बात है कि सिरफ communication is not only an acquisition of a second language, academic writing i. जो daimic language अबहें आने चाहिएं, All children learn a second language in the same way this assumption underlies a great deal of practice, ने बच्चे वह एक यह तरीके से शीखते हैं तो यह बी कलत है हर बच्चे की अपनी एक सेटिंग्स होती है बच्चे का अपनी एक इस बात को भी जहन में रखना पड़ेगा आपको समझ आगयोगी प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा वीडियो का लाइक कीज़ेगा शेयर कीज़ेगा कॉमेंट कीज़ेगा थैंक्स वाचिंग